नमस्कार, एस्ट्रो इनसाइट्स विद ऋचा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर ऋचा शुक्ला। आज बात होगी शनि ग्रह के विषय में, जो कि काल पुरुष के दसवें और ग्यारहवें घर के स्वामी हैं। आज मैं केवल और केवल शनि के दसवें घर के महत्व पर बात करूंगी, क्योंकि एक बस शनि ग्रह की पोजीशन आपके पूरे कर्म यानी आपका काम, आपके कर्म कैसे होंगे, आपका क्या काम होगा और आप जिसको कहते हैं ना क्या पेंडिंग कर्माज हैं आपके, ये सारी चीज़ें बस आप एक शनि की पोजीशन अपनी हॉरोस्कोप में अगर जांच लेंगे तो समझ जाएंगे। यानी आज काल पुरुष के दशम स्थान के स्वामी शनि की बात होगी। मैं अभी कुछ दिनों से कुछ काल पुरुष यानी कि जो हमारा फिक्स्ड ज़ोडियाक होता है, जिसको आप भचक्र भी कहते हैं, मेष से लेकर पाइसेस तक, उस पर बात इसलिए कर रही हूं कि जब तक हम ज्योतिष में काल पुरुष की कुंडली को नहीं समझ लेंगे, यानी कि एक से लेकर बारह तक का जो होता है और उसमें जो फिक्स्ड रूलर्स हैं हाउसेस के, उनको जब तक नहीं समझ लेंगे तब तक आगे आप अपनी कुंडली की एनालिसिस अच्छी नहीं कर सकते। क्योंकि देखिए, अगर हम काम की बात कर रहे हैं, कर्म की बात कर रहे हैं, तो हो सकता है कि आपकी कुंडली में दसवें घर में मंगल की राशि पड़ी हो, तो आप क्या सोचेंगे कि मेरे लिए तो मंगल कर्म का मालिक हो गया, हो भी गया, लेकिन आप कभी भी शनि को रूल आउट नहीं कर सकते। शनि एक पहला पॉइंट होगा हॉरोस्कोप में जो आपके कर्म के पाथ को ओपन कर देगा, अनरेवल कर देगा, खोल देगा। आप बाद में और कुछ भी देखिए। तो आज आपको एक बहुत सरल तरीका आपके काम और आपके कर्मा जो पेंडिंग्स हैं उन पर और आपके कर्म कैसे होंगे, इस पर एक कहते हैं ना कर्टन रेजर जैसी कोई चीज़ कि आज आपके आंखों के सामने बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी एक ग्रह से। चलिए शुरू करती हूँ। सबसे पहले बात होगी कि शनि जो हैं वो अगर हम देखेंगे कैसे, सबसे पहली बात ये कि शनि अगर आपके मेष राशि में प्लेस्ड हैं, ठीक है, राशि से बात हो रही है, आपके यहाँ आपकी हॉरोस्कोप में वो राशि कहीं भी पड़ी हो सकती है, पर क्योंकि मैं बात काल पुरुष पर कर रही हूं तो ये मान लीजिएगा कि आपकी राशि, आपके लिए मेष राशि चाहे दूसरे घर में हो, छठे घर में हो, लेकिन ये बेसिक गुण शनि का आपके अंदर अवश्य होगा। जी हाँ, इसी बात पर ये आप लोगों को अब प्रैक्टिस करनी है और देखना है कि मेरी बात कितनी ठीक होती है। तो अगर मेष राशि में शनि है तो सबसे पहली बात ये कि ये पहली राशि है, यानी आपका जो कर्म है वो अपने लिए ही, आपके सारे कर्म जो हैं वो अपने लिए ही पेंडिंग हैं, यानी कि आप अपने लिए ही सदैव काम करते हैं या सदैव खुद को प्रूव कर, प्रूव करने के लिए काम करते हैं। आपके अंदर क्योंकि मंगल की राशि में शनि है और शनि यहाँ पर नीच के होते हैं, ये भी आप सभी जानते हैं, तो कई बार आपके अंदर प्रोक्रेस्टिनेशन होता है और अगर प्रोक्रेस्टिनेशन होगा तो आप अपने जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मेष राशि, क्योंकि अगर आप राशि में ये देखें कि इसका जो शरीर में क्या भाग होता है, तो मेष राशि हमारा सर है। तो अगर मेष राशि में शनि होंगे तो जब, जब तक, जब तक ये लोग वर्कहोलिक नहीं बनेंगे, मतलब हर वक्त काम इनके दिमाग पर सवार नहीं होगा, ये सक्सेसफुल नहीं होंगे, क्योंकि इनका सारा जो कर्मा, जो पेंडिंग है, वो इनके अपने शरीर पर ही एक तरह से है, यानी इनके ऊपर ही है। पिछले जन्मों में हो सकता है कि आपने बहुत मेहनत नहीं की हो, तो इस जीवन में शनि जो है वो नीच के हुए हैं आपकी कुंडली में और आपको सिखाना चाहते हैं कि जब तक आप बहुत हार्ड वर्क नहीं करेंगे, जब तक काम को आप अपने सर पर सवार नहीं कर लेंगे, आप सफल नहीं होंगे। दूसरी बात ये कि क्योंकि मंगल की राशि में है तो आप मंगल से रिलेटेड काम अवश्य कर सकते हैं। ऐसे लोग डॉक्टर हो सकते हैं, सर्जन हो सकते हैं, आपके पुलिस वगैरह में जा सकते हैं, इंजीनियर हो सकते हैं, इंजीनियर में भी मैकेनिकल इंजीनियर वगैरह बन सकते हैं। मंगल जो है वो क्योंकि लग्न है ना, यानी जहां पर आपका शरीर काम में इन्वॉल्व होता है, आपकी पर्सनालिटी, जैसे डॉक्टर है वो खुद इन्वॉल्व है, पुलिस जो है वो खुद वहां पर डंडा लेके खड़ी हुई है, कोई सेल्स रिप्रेजेंटेटिव है वो खुद खड़ा हुआ है, यानी कोई भी ऐसा काम जो कि एक मतलब एक फिक्स्ड पिक्चर सी बना देता है आपकी और आपको उसमें बहुत अपने, अपने दिमाग का, अपने सब उसका बहुत एफर्ट डालना पड़ता है, तो ऐसी कोई भी काम, यानी डॉक्टर, इंजीनियर, आपके सर्जन, सेल्स के लोग, पुलिस वाले, बहुत सारे इस तरह के काम आप कर सकते हैं मंगल से रिलेटेड जो भी फील्ड होती है।
अगर आपका शनि जो है वो शुक्र यानी वृषभ राशि में बैठा हुआ है, शुक्र की राशि है और काल पुरुष में दूसरी राशि है। आज आप लोग अपने दिमाग को थोड़ा सा अपनी कुंडली से पहले हटा दें, पहले इस पॉइंट को समझ लें और उसके बाद आप देखेंगे तो आपको खुद समझ आ जाएगा। जैसे चलिए एक एग्जाम्पल दे देती हूँ कि अभी मैंने मेष की बात की कि अगर मेष राशि में शनि है तो आपको इस जीवन में खुद को प्रूव करने की एक ललक होनी चाहिए, हार्ड वर्किंग होना चाहिए। यही आपका कर्मा है, यही पेंडिंग कर्म है आपका। और अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो फिर आकाश जैसी आपकी लिमिट हो जाती है, क्योंकि ये जो है शनि जो है वो सातवें घर को देखते हैं। ऐसे लोगों में कई बार विवाह वगैरह की इच्छा कम होती है, इतने वर्कहोलिक हो जाते हैं। सो अब आपने देख लिया कि ये मेष राशि की बात हो रही है। अब अगर यही मेष राशि आपकी लग्न में होगी तो आप बिल्कुल ऐसे ही होंगे जैसा मैं बता रही हूं। अगर आप ये मेष राशि माना आपके छठे घर में पड़ गई तो आप बहुत आलसी होंगे शुरू में, लेकिन अब क्योंकि नौकरी का घर है ना, छठे घर में आ गया है शनि, तो क्या होगा कि जैसे ही आप जॉब में आएंगे, यानी आप पढ़ाई लिखाई किसी में भी कितने भी आलसी हो सकते हैं, लेकिन जब आप जॉब में आ जाएंगे तो बस आपके सर पे एक भूत सवार हो जाएगा कि मुझे खुद को प्रूव करना है। अगर ये चौथे घर में होगा तो आपको हमेशा एक भूत सवार होगा, मुझे अपनी माँ को प्रूव करना है खुद को। ये जहां जहां भी आप ऐसे बढ़ते चले जाएंगे, मैंने एग्जाम्पल दे दिया, आप अपने हिसाब से लगाते चले जाएंगे। अगर तीसरे घर में तो आपको अपने दोस्तों में, अपने सर्कल में खुद को प्रूव करना है। और जब तक आप बहुत हार्ड वर्क नहीं करेंगे तब तक आप प्रूव कर नहीं पाएंगे। सो मंगल से रिलेटेड काम आप कर सकते हैं, क्योंकि शनि जिस राशि में होता है, कर्म का स्वामी है, उसके स्वामी से उसका रिलेशन बहुत डायरेक्ट बनता है। और अगर आप अपनी कुंडलियों पर लगाएंगे तो ये बिल्कुल सत्य बैठेगा सूत्र। अब वृषभ राशि में अगर शनि बैठे हुए हैं तो आपका वृषभ राशि जो है हमारी आ, दूसरी राशि है काल पुरुष की, हमारा परिवार है, वाणी है, खान पान है, संस्कार है, फाइनेंस है, वेल्थ है। तो आप ऐसा आपका कर्मा कहाँ पेंडिंग है? आपका कर्मा पेंडिंग है इन स्थानों पर परिवार के लिए आप सदैव चिंता करते रहेंगे, धन के लिए सदैव चिंता करते रहेंगे और इसी तरह आप फूड इंडस्ट्री में काम कर सकते हैं, आप हॉस्पिटैलिटी में काम कर सकते हैं, आप फाइनेंशियल सेक्टर में काम कर सकते हैं, क्योंकि शुक्र की राशि में शनि है। और कर्मा कहाँ कहाँ पेंडिंग है? कर्मा आपका पेंडिंग हो गया परिवार, धन। तो आपको सदैव परिवार और धन के लिए एक मतलब कहते हैं ना, एक खुद को प्रूव करने की एक इच्छा जो है वो शनि सदैव देते रहेंगे। सो शनि को आपने राशि कहाँ पड़ी है वो राशि और उस राशि मतलब जो स्वामी है उसका प्लेसमेंट देख लें आप, तो आपको ये क्लैरिटी मिलती चली जाएगी। अगर शनि बुध की राशि में प्लेस्ड होंगे, यानी कि तीसरी मिथुन राशि में प्लेस्ड होंगे, तो आप किस तरह का काम कर सकते हैं? पब्लिकेशन, मीडिया, ट्रेवल, टूर, आपकी लॉजिस्टिक्स, आपका मूवी वगैरह भी हो सकती है, टीवी इंडस्ट्री भी हो सकती है। या फिर सबसे बड़ी बात, क्योंकि तीसरा घर अपना पुरुषार्थ होता है, तो अक्सर ऐसे लोग स्वयं का काम करना पसंद करते हैं। इनको हमेशा एक फीलिंग होती है कि मैं किसी और के लिए मेहनत क्यों करूं, क्यों ना मैं अपना काम करूं और अपनी मेहनत से खुद ही ज़्यादा कमा लूं। अगर मिथुन राशि में शनि है तो आपकी ये इच्छा अवश्य होगी। और अगर आप बुध से रिलेटेड काम या तीसरे घर से रिलेटेड काम आप करते हैं, कम्युनिकेशन की फील्ड में होते हैं, आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। आपके अपने छोटे भाई बहनों के लिए, अपने धर्म के लिए, अपने सोसाइटी के लिए आपके कर्म पेंडिंग हैं और ये आपको निपटाने होंगे। अगर शनि कर्क राशि में प्लेस्ड होते हैं, ये कालपुरुष की चौथी राशि है, तो आप चंद्रमा से रिलेटेड फील्ड में काम कर सकते हैं। चंद्रमा फूड इंडस्ट्री है, आप अपनी माँ के जैसा भी प्रोफेशन कर सकते हैं। अगर कर्क राशि में चंद्रमा है तो आप अपनी माँ जैसा काम कर सकते हैं, या आपकी माँ आपके करियर में बहुत एक बनाने में एक गाइडिंग फोर्स का काम कर सकती हैं। बाकी जो चंद्रमा से रिलेटेड काम होते हैं, चाहे वो फूड का हो, चौथा घर देखिए सुख सुविधाओं, लग्जरी वगैरह के आइटम का काम हो सकता है। और अगर और तो और चंद्रमा अगर कर्क राशि में होगा शनि, तो पॉलिटिक्स आपके लिए एक बहुत बड़ी फील्ड साबित होगी, क्योंकि चंद्रमा मासेज है।
जनता जनार्दन है। और आप ऐसे ऐसे व्यक्ति जिनका भी शनि चंद्रमा की राशि में होगा, कर्क में होगा, आप मान लीजिए कि आप लोग जनता के साथ, पब्लिक के साथ बहुत इमोशनली कनेक्ट करते हैं। अब चाहे फिर आप साइकोलॉजिस्ट हों, चाहे आप एक राजनेता हों, चाहे आप माइंड रीडर हों, ऑरा रीडर हों, इस तरह का कोई भी काम आप कर सकते हैं और आप अपने क्लाइंट्स के साथ, आप जनता के साथ इमोशनल कनेक्शन बना लेते हैं। इसका उदाहरण इंदिरा गांधी जी का चार्ट है। लग्न में कर्क राशि है, वहाँ शनि है। आप देखिए कितनी बड़ी राजनेता थी और वो एक जनता की लीडर थी, उनको इंदिरा अम्मा कहा जाता था साउथ में। देखिए, क्योंकि उन्होंने शनि चंद्रमा की राशि में है तो माँ की तरह नर्चर किया उन्होंने पॉलिटिक्स में खुद को। लोगों में ने उनको इंदिरा अम्मा कह दिया। ये ज्योतिष की ताकत है। अब बात होगी कि अगर शनि सिंह राशि में बैठे हुए हैं तो आपकी कुंडली में क्या होगा। सिंह राशि जो है काल पुरुष की पांचवी राशि, सूर्य की राशि है। तो पहला हो गया पांचवी, पांचवें घर से रिलेटेड काम। पांचवा घर क्या है? हमारी लर्निंग है, हमारा ज्ञान है, साधना है, एंटरटेनमेंट है, डिप्लोमेट्स वगैरह, स्क्रिप्ट राइटर्स, फन की फील्ड से जुड़े, एंजॉयमेंट की फील्ड से जुड़े लोग, साधना की फील्ड से जुड़े लोग, सरकारी क्षेत्रों से जुड़े डिप्लोमेट्स, इस तरह के काम आप कर सकते हैं जो भी सूर्य से जुड़े हैं। ऐसे लोग भी पॉलिटिक्स में काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। ये और बात है, क्योंकि शनि अपने शत्रु की राशि में होंगे तो आपको स्ट्रगल बहुत करना पड़ेगा, लेकिन ये ज़रूर है कि आपका मन सदैव सदैव पॉलिटिक्स और सत्ता या फिर अच्छी ताकतवर पोस्ट पे जाने का रहेगा। अब बात होगी कि शनि अगर बैठे हुए हैं आपके कन्या राशि में, कन्या राशि काल पुरुष की छठी राशि है, छठा घर है, तो अगर आपकी कन्या राशि में कहीं भी कन्या राशि पड़ी हो, अगर आपके शनि होंगे तो आप litigation, confrontations, medical field, medicine से रिलेटेड काम, लिटिगेशन से रिलेटेड काम, कोर्ट में कोई नौकरी, कोई भी इस तरह का काम आप काफ़ी अच्छा कर सकते हैं।
व्यवसाय भी करने की आपकी इच्छा रहेगी, लेकिन उसमें आपको दिक्कत ज़्यादा होगी। वो अगर शनि मिथुन में है तो ज़्यादा अच्छा देंगे। देखिए बुध दोनों आप मत भूलिएगा, बुध व्यापार देता है, लेकिन अगर शनि बुध में, मिथुन में है तो व्यापार देंगे, अगर कन्या में है तो व्यापार में फिर आपको दिक्कत होगी। नौकरी ही आपके लिए बेहतर है। इस और इस तरह के काम आप अगर करेंगे जो छठे घर से रिलेटेड काम है, आप बैंकर हो सकते हैं जो कि लोन डिपार्टमेंट में काम करते हैं, ठीक है, क्योंकि लोन भी है, ऋण है, रिपु है। आप बहुत कॉम्पिटिटिव हो सकते हैं, कॉम्पिटिटिव फील्ड में जा सकते हैं। ऐसी कोई भी फील्ड जहां बहुत कंपटीशन होता है, आप सेल्स पर्सन हो सकते हैं, मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव हो सकते हैं, जहां पर रोज कंपटीशन आप डील करते हैं और खुद को प्रूव करते हैं। अब बात होगी कि शनि अगर तुला राशि में है, ये कालपुरुष की सातवीं राशि है यहाँ पर, क्योंकि ये पश्चिम दिशा को दिखाता है, शनि यहाँ पर उच्च के भी होते हैं, दिग्बली भी होते हैं, तो तुला राशि कहीं भी पड़ी हो, लेकिन ये मान लीजिए कि शनि के पास काफ़ी बल है और ऐसे लोग अक्सर व्यापार की तरफ उन्मुख होते हैं और मैंने ये देखा है कि ऐसे लोग व्यापार में अच्छा भी बहुत करते हैं। ये और बात है कि शुक्र की स्थिति आपको देखनी होगी, शनि पर पड़ते हुए दृष्टि या कंजंक्शंस भी चेक करने होंगे, लेकिन मन आपका सदैव जो है वो क्या करेगा कि आप व्यापार करें, पार्टनरशिप में कोई काम करें, अपनी पत्नी के साथ मिलकर ही कोई काम कर लें या पति के साथ मिलकर कोई काम कर लें, और वो भी अकेले नहीं, कहीं ना कहीं आप एक ज्वाइंट वेंचर में घुसने की ज़्यादा कोशिश करेंगे। आप लिटिगेशन के मतलब एक ऐसे लॉयर भी हो सकते हैं जो कॉम्प्रोमाइजेस कराते हैं, मीडिएशन सेल में काम कर सकते हैं। अगर शुक्र की राशि में यानी तुला राशि में शनि होंगे तो इस तरह के काम आप अच्छे कर सकते हैं और आप देखिए ऐसा काम आप अक्सर कर भी रहे होंगे। ये अगर मतलब 90% तो सही ही होगा। अब अगर बहुत ही शनि के ऊपर और प्रभाव हैं, कंजंक्शंस हैं, दृष्टियां हैं, तो भले ही ये चीज़ हल्की पड़ जाए, लेकिन ये स्ट्रीक आपके अंदर अवश्य होगी। अब अगर शनि वृश्चिक राशि में बैठे हैं यानी कि कालपुरुष की आठवीं राशि में है, तो कहाँ मन जाएगा, कर्म कहाँ आपका पेंडिंग है, क्या काम करने आप आए हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि आप जो भी काम सीक्रेट सर्विसेज के हैं, अब मंगल की राशि है तो आप डिटेक्टिव हो सकते हैं, आप रॉ में हो सकते हैं, आप इंटेलिजेंस में हो सकते हैं, आप बीमा वगैरह की काम कर सकते हैं, इंश्योरेंस में हो सकते हैं, ऑकल्ट में भी हो सकते हैं, रिसर्च की फील्ड में हो सकते हैं, खनन वगैरह, माइनिंग वगैरह की इंडस्ट्री में आप काम कर सकते हैं, भूगर्भ से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, केमिकल्स वगैरह से रिलेटेड भी आप काम कर सकते हैं।
तो अगर शनि वृश्चिक राशि में होंगे तो इस तरह के काम करने का एक सीधा इंडिकेशन आता है कि ऐसा व्यक्ति इस तरह के काम में ज़्यादा सफल हो जाएगा। बाद में आप उसको मंगल को देख लें, ये राशि कहाँ पड़ी हुई है उसको देख लें, तब फिर आप देखिए ज्योतिष आपको डॉट्स देता है और उन सारी डॉट्स को जोड़कर एक पिक्चर बनाई जाती। बचपन में हम लोग करते थे ना, डॉट्स बनी होती कि इनको जोड़ो, फिर वो एक कभी चूहा बन जाता था, कभी कुछ बन जाता था, बस वही है। तो डॉट्स लेने हैं हमको। शनि ने पहला डॉट दे दिया जिसके राशि में वो बैठा हुआ है, या काल पुरुष के कौन से घर में बैठा हुआ है, आठवें घर में। अब वो जहाँ भी होगी। अब अगर आपकी वृश्चिक राशि पड़ जाती है लग्न में, तो क्या होगा कि आप काफी सीक्रेटिव पर्सनालिटी के व्यक्ति हो जाएँगे। जी हाँ, और आपके काम करने का जो तरीका होगा वो बहुत सीक्रेटिव होगा, किसी को पता नहीं होगा, और आपका काम भी इस तरह का हो सकता है। तो ऐसे आप जोड़ेंगे तार्क, यानी डॉट्स बनाएँगे और डॉट्स को जोड़कर एक पिक्चर बना देंगे और पता कर लेंगे मैं क्या करने वाला हूं। आगे चलते हैं। शनि अगर धनु राशि में बैठे हुए हैं, सेजिटेरियस, बृहस्पति की राशि है, द्विस्वभाव राशि है, काल पुरुष में नवा घर है, नवा घर मंदिर है, धर्म है, न्याय है, राइटियसनेस, हायर लर्निंग, विदेश यात्राएँ। अब अगर शनि यहाँ पर धनु राशि में बैठे होंगे, नाइन्थ हाउस में नहीं, नौ नंबर जहाँ पड़ा हुआ है, तो आप धार्मिक व्यक्ति होंगे। जी हाँ, जनरली आप धार्मिक व्यक्ति होंगे। आप टीचर हो सकते हैं, कंसल्टेंट हो सकते हैं, औरों के लिए काम करने वाले, औरों के सलाहकार हो सकते हैं, न्यायाधीश हो सकते हैं, एक मंदिर में पुजारी हो सकते हैं, एक ट्रैवलर हो सकते हैं, आप ट्रैवल ब्लॉगर हो सकते हैं। कुछ भी इस तरह का काम आप कर सकते हैं और ये काम करना आपके लिए बहुत सूट करता है। ठीक है, ये काम आपके लिए बहुत सूट करते हैं। कोई भी ऐसा काम जहाँ पर बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, राइटियसनेस नहीं होती है, वो काम आप नहीं कर पाएँगे। शनि जब कभी भी द्विस्वभाव राशि में हो, जैसे कि मिथुन में हो, कन्या में हो, धनु और मीन, तो अक्सर ऐसे लोग थोड़े कंफ्यूज्ड भी रहते हैं कि मतलब मैं क्या करूँ। कभी वो सोचेंगे कि मैं एक फिलोसोफर बन जाता हूँ, कभी वो कहेंगे मैं एक टीचर बन जाता हूँ, कभी वो कहेंगे क्यों ना मैं लेक्चर देना शुरू कर दूँ, लाइक that. और कई बार सोर्स ऑफ इनकम भी दो दे देता है अगर द्विस्वभाव राशि में शनि बैठता है। तो धनु राशि में, जो कि काल पुरुष की नवी राशि है, आपको इस तरह के, आप विदेश में भी काम करने की इच्छा रख सकते हैं, जा सकते हैं।
अब सबसे बड़ा स्थान शनि का खुद का, यानी कि मकर राशि में अगर शनि होंगे, मकर राशि काल पुरुष की दसवीं राशि है। यहाँ पर शनि जो हैं वो क्या करते हैं, खुद को प्रूव करने में, खुद को प्लेस करने में बहुत ताकत लगाते हैं, क्योंकि ये दसवां घर जो है वो कुंडली का सबसे प्रकाशित भाव होता है। यानी जो मकर राशि है, जो काल पुरुष में दसवां घर है, वो सबसे प्रकाशित है। तो ऐसे लोग हमेशा खुद को प्रूव करने के लिए, सोसाइटी में बड़ा नाम बनाने के लिए, सोसाइटी में कुछ बड़े काम करने के लिए पैदा होते हैं। सरकारी पदों पर भी हो सकते हैं, सरकार की नीतियां बनाने वाले लोग हो सकते हैं, यानी जो समाज में कुछ फर्क डाल रहे हैं, समाज के लिए कुछ काम कर सक, कर रहे हैं, समाज सेवी भी आप हो सकते हैं। और ज़रूर ये बात है कि ऐसे लोग हमेशा थोड़ा सा लाइम लाइट में रहना चाहते हैं। कुंभ का शनि ज़्यादा लाइम लाइट में नहीं रहना चाहेगा, लेकिन केप्रिकॉर्न का शनि हमेशा थोड़ा सा, क्योंकि वो चाहता है कि उसको माना जाए, उसकी एक पहचान हो, इस तरह का प्रयास आपको रहता है। नौकरी करें, सरकारी नौकरियां करें, क्योंकि शनि हायरार्की में स्लेव है, तो ऐसे लोग अक्सर सरकारी नौकरी वगैरह में अच्छे करते हैं, या फिर किसी भी कंपनी में काम करते हो तो वो एक हेड की पोजीशन पा सकते हैं। शनि का भी जो कार्य क्षेत्र है वो आपका आ, शनि बहुत, शनि तो इनफैक्ट दसवें घर के कारक ही हैं, तो इन, इनसे तो सारे ही काम जुड़े होते हैं। आप उसका मतलब आपकी कुंडली में शनि अगर मकर राशि में है तो आपका दसवें घर का मालिक शनि से क्या संबंध बना रहा है ये आप देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अब बात होगी कि शनि जो है अगर कुंभ राशि में हो, अगर कुंभ राशि में शनि होंगे तो कुंभ मतलब एक ऐसा बड़ा घड़ा है जो कि ऊपर से छोटा और बीच बहुत इसकी बड़ी होती है, बैली होती है। यानी कि आप लोग ऐसा कोई काम करते हैं जो कि काइंड ऑफ ऑकल्ट से रिलेटेड काम भी होते हैं। देखिए, ग्यारहवां घर काल पुरुष में सरकार का राजस्व है, लाभ है, तो आप ऐसी जगहों पर काम कर सकते हैं जहां सरकार से लाभ आ रहा है। अगर आप माना कुंभ रा, राशि में आपका शनि है, आप ज्योतिषी भी हो सकते हैं। हो सकता है कि आपके क्लाइंट्स पॉलिटिशियंस हों और आपको पॉलिटिशियंस से पैसा मिल रहा हो। जी हाँ, मैंने कहा ना, बस डॉट्स को समझिए और जोड़ दीजिए, बिल्कुल पता चल जाता है। तो शनि का कुंभ राशि में होना भी एक उसकी बहुत स्ट्रांग पोजीशन है। आप नेटवर्किंग से रिलेटेड काम करें, आप फाइनेंस से रिलेटेड काम करें, आप अपना व्यवसाय करें तो भी बहुत अच्छा रहता है, पर उसमें आपको काफ़ी नेटवर्किंग करनी पड़ेगी, तभी आप कर पाएंगे।
आप सरकार की राजस्व की जो नीतियाँ होती हैं, यानी कि आप इनकम टैक्स वगैरह में हो सकते हैं, आप आईआरएस की सर्विस में जा सकते हैं, रेवेन्यू सर्विसेज में जा सकते हैं। इस तरह की चीज़ों में आप बहुत अच्छा परफॉर्म भी कर सकते हैं। अगर शनि मीन राशि में होंगे, जो कि काल पुरुष की बारहवीं राशि है, बृहस्पति की राशि है, तो आप मानकर चलिए कि या तो फिर आप एक हीलर हैं या एक डॉक्टर बन सकते हैं, आप आश्रम में काम कर सकते हैं, हॉस्पिटल में काम कर सकते हैं, एक टीचर या गुरु हो सकते हैं, कंसल्टेंट हो सकते हैं। आपकी बात, आपकी सलाह बड़े-बड़े लोग मानेंगे क्योंकि आपकी बात में बहुत वजन होगा। आप बहुत सेक्रीफाइसिंग होंगे, चैरिटेबल भी आप होंगे, मतलब आप खुद के लिए कुछ सेक्रीफाइस करके भी दूसरों का भला कर सकते हैं अगर शनि मीन राशि में होते हैं। प्रोफेशन आपका बहुत सारी चीज़ों से डिसाइड होगा, लेकिन आपका मन इस तरह के कामों में होगा। अगर आप इस तरह के कामों से जुड़ जाएंगे, लेक्चर देना, लोगों को समझाना, ट्रेन करना, तब फिर आप बहुत अच्छा कर लेंगे। सो शनि के प्लेसमेंट राशियों से भी आप बहुत कुछ गणना लगा सकते हैं। अब एक छोटी सी और टिप दे देती हूँ आपको इसी वीडियो में कि अगर शनि का संबंध शुभ ग्रहों से बनता है, मतलब बृहस्पति के साथ हो, बृहस्पति की राशि में हो या बृहस्पति इनसे त्रिकोण में हो, 159 की पोजीशन पर हो या आमने सामने हो, तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी धार्मिक भी होते हैं, बहुत मतलब अच्छे कर्म करने के लिए ये लोग यहाँ आए हैं और ये लोग कभी अपनी एथिक्स से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। इसी तरह अगर मंगल के नक्षत्र में शनि है तो ऐसे लोग बहुत उद्यमी हैं और ये कभी भी अपने लाभ के लिए अपने एथिक्स से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, कुछ क्रुएलिटी के काम भी कर सकते हैं। अगर मंग शनि का संबंध शुक्र से होगा तो अच्छा है, आप व्यापारी हो सकते हैं, लग्जरी से रिलेटेड होंगे, आप ज्ञानी भी होंगे, शुक्र भी गुरु हैं, तो शुक्र और शनि का संबंध भी पॉजिटिव है, यहाँ आप अच्छे कर्मों को एग्जॉस्ट करने आए हैं। अगर बुध और शनि का संबंध बन रहा होगा तो आप एक ट्रेवलर हैं और कई बार आप मतलब अपनी आज़ादी के लिए दूसरों से भिड़ जाएंगे। आप समाज सेवी भी हो सकते हैं, आप इस जीवन में समाज सेवा के कार्यों को करने आए हैं, ऐसा भी आप सोच सकते हैं।
अगर शनि आपका सूर्य के साथ संबंध बना रहा है तो फिर आप यहाँ पर राज सत्ता से रिलेटेड या सरकार, सरकारी तंत्र से रिलेटेड या अपने पिता से संबंधित कोई कर्मों को पेंडिंग कर्म है उसको पूरा करने आप आए हैं। ये पोजीशन पर डिपेंड करेगा कि किस पोजीशन पर शनि और सूर्य विराजमान हैं, क्या है उनकी अपनी डिग्निटी क्या है, तो अच्छे या बुरे परिणाम उस हिसाब से होंगे। अगर चंद्रमा के साथ शनि का कनेक्शन है तो मैंने आपको बता ही दिया कि मासिस से कनेक्ट करना, आप जनता के लिए कुछ काम करने आए हैं या फिर आप अपनी माँ के रिलेटेड कुछ कर्म पेंडिंग हैं उनको पूरा करने आए हैं। अगर राहु और केतु का संबंध बनता है तो फिर आप उनके डिस्पोजिटर से समझ लें, यानी जिसकी भी राशि में राहु बैठा हुआ है उस राशि के स्वामी और बृहस्पति शनि का संबंध समझेंगे तो आपको इनकी प्रकृति जो है वो समझ आ जाएगी। वही केतु के साथ है। केतु के साथ अगर शनि होता है तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं पिछले जन्मों के कुछ बड़े कार्मिक दंड जो हैं वो आपको समझने पड़ेंगे। इस जीवन में आपको उनको पूरा करना ही पड़ेगा, मतलब आप बचकर नहीं जा सकते। तो ये थी मेरी एनालिसिस शनि से अपने कार्य को, अपने कर्मों को किस लिए आप आए हैं, बहुत आसानी से समझा जा सकता है। अगर आप लोग मेरे वीडियोस को लाइक पसंद करते हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.